हमारे साथ चर्चा में जोड़े हैं पॉलिटिकल स्ट्राटेजस्ट एके मिश्रा जी एके मिश्रा जी आपका स्वागत है सोरे समचार पर जिस तरीके से खबर अभी सामने आई आपने दिखा ये बड़ी खबर इस वक्की है मिसले माननी चाहरे क्योंकि दो प्रबल कि तौर पर लगता जब चुनाव प्रिचार पर साथ चल रहा था अशोग गहलोत और सचन पालेट का नाम सामने आ रहा था लेकिन अब फिलहाल मुहर लगते अशोग गहलोत के चेहरे पर नजर आ लिए क्या समझा जाए कि मिश्रा जी जिस तरीके से हमेशा जो कॉंग्रि लेकिन अगर स्ट्रेजिक पॉइंट आप यू से देखा जाया तो अभी इनको इमेज भी बनानी है कॉंग्रेस की यह किसी भी तरीके से यह नहीं बोलना चाहते है कि हमारे पार्टी में इंटरनल मैनेजमेंट नहीं है दो हजार उननिस के एलेक्शन को अगर आप देखें इसमें मुझे कोई इशु नहीं लगता है कि यह बहुत बड़ा इशु बनेगा इसमें सिंपिल और सिंपिल असोग गहलोट जो हर तरीके से एक्सपीरियंस में राजस्थान का अगर देखा जाए और चुकि देखे सरकार बनने के बाद यह भी सबसे बड़ी चुनोती है क पतरीक चारचा महिने का टाइम है इसी में इनको सारे मैजिक दिखाने है तो एक नए आदमी के हाथ में कमान कि मतलब अनिक्स्पिरियंस आत्मी के हाथ में कमान दे करके ट्रायल एंडर बेसिस पे इतने बड़े स्टेट के गवर्मेंट को नहीं चलाना चाहेगी जबकि 2019 का मेन है तो उसके लिए असोक गहलोथ हर क्राइटेरिया से फिट बैठते हैं और अभी आपने बताया अभी थो है करता हूँ